और अब चलिए राजमीती से जुड़ी खबरे देख लेते हैं नौ सेकिंड न्यूज ले एक देश एक चुड़ाव पर विचार के लिए फूर्व राजपती रामनात कोविन के नितटु में गठित उच्च तरिये समीटी के आज बैठक बैठक में अबता कोई प्रधती की होगी समीट्शा राजटितिक दलों की राएट पर विचार आज दूर संचार विधेग 2023 को लोगसभा में पेश कर सकती है सरकार सूत्रों के हवाले से ख़वर 138 साल पुराने भारतिये टेलीग्राफ अदिनियम की लेगा जगर कैबिनेट ने अगस्ट में इस बिल को दी थी मनसूद आज से ओनलाइन चंदा एक अठा करने के लिए कॉंग्रिस का डोनेट फोर देश अभ्यान कॉंग्रिस अध्यक्ष मलिकारजुन खर्गे करेंगे शुर्पात 28 दिसम पर तक ओनलाइन और पिर चलेगा जमीनी अभ्यान लोगसभाद चुनाओ की तैयारियों को लेकर कॉंग्रिस में बैठकों का दौर जारी है कॉंग्रिस अध्यक्ष खर्गे ने आज यूपी कॉंग्रिस के निताओं की बैठक बुलाई राहूल और प्रियंका गांथी भी होंगे शामे पश्यम बंगाल की मुख्य मंतरी ममताब एनरजी की दिल्ली दौरे का दूसरा दिनाज बंगभवन में पाची साल सदों से करेगी मुलाकात कल होने वाली इंडिया गटबंधन की बैठक नहीं जिश्याम इंडिया गटबंधन की बैठक से पहले के जिर्वाल और ममताब एनरजी की बैठक संभाव आहन मानी जा रही गटबंधन के दो बड़े घटक दलो आप टीमसी निताओं की मुलाका मधिप्रदेश, सतीजग़ और राज्यस्ठान में मंतरी मंडल गठन को लेकर चर्चा बीजेपी अध्यक, जेपी नड़ा और ग्रे मंत्री अमित्षा से मिले तीन राज्यों के मुखे मंत्री मंदल गठन को लेकर राजनात सिंग से भी राजस्थान के रेताओं की मुलाखा राजिस्थान वेकुल बनाय जा सकते हैं तीस मंत्री एसीम और दो डेपूटी एसीम के बाद 27 मंत्री ले सकते हैं शपत केंद्रिया नेतरिक वैयुवा और अनुभवी विधायकों को दे सकता है मौका शरत पवाड ने कहा अभी बूढ़ा नहीं हुआ मेरे पास कुछ लोगों को सीधा करने की ताकत महराश्य सरकार में शामल होने के तुरह इंतिबाद अजित पवाड ने कहा था चाचा बूढ़े हो गए दिल्ली विधान सभा के सत्र का आज दूसरा दिन है पेश होगा गुड एंड सर्विसेज अमेंडमेंट बिल बीजपी की केज़ जबाल सरकार की कई मुद्धो पर घेवने की कोशिट आज से मध्यो परदेश की सोलवी विधान सभा का पहला सत्र नमनिर्वाचत विधाय कलिंगे शपत चार दिन चलने वाले विधान सभा सत्र का 21 दिसम्बर को समापन ज़ारखन विधान सभा का शीद कालिन सत्र आज फिर हंगामे के आसार सत्र रूर्ध जेमें आर जडी कॉंग्रेस गटवंधन ने कहा हम सदन में विप्रक्ष के सभी सवालों का जबाब देने के लिए तयार मराथा आरक्षन को लेकर फिर शिन्दे सरकार के अखलाप मोर्चा खोलने की तयारी 23 दिसम्बर को बनेगी रणनी थी मनोज जारंगी ने कहा मांग पूरी करने में सरकार फिल रही तो आन्दोर पीड़ी नेता महबूबा मुझती का बयान कुपवाड़ा में कहा सुप्रिम कोर्ड के फैसले से हम उम्मीद नहीं खोएंगे अनुछे 370 कोले कर अपनी लड़ाई जारी रखे बिहार के बेगुसर आये में बोले के इंजे मंत्री गिरीराज सिंग हिंदू हलाल नहीं बलकी जटके का मांस खाएं गिरीराज सिंग ने नितीश कुमार से की हलाल वाले उत्पादों पर रोक लगाने की मांग बिहार के गोपाल गंज में पुजारी की हत्या का मामला गर्माया विधान पनिशत की नेता प्रतिपक शहरी सेहनी ने की पीडिक परिवार से मुलाकात कानून विवस्था पर उठाई सबाएं बिहार में नितीश सरकार को बीज़पी ने बताया पूरी तरीके से फेल बिहार बीज़पी अध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा नितीश जी के राज्ट में बालू दारू और जमीन माफिया का बोलवारा